प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका अपना YouTube channel A to Z classes में। इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को 2021 में बोर्ड एग्जाम के लिए साइंस का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर आए हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखें। एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न इस वीडियो में बतलाया गया है। आप लोग को 50% ऑब्जेक्टिव आता है और ये ऑब्जेक्टिव आप लोगों को बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। क्वेश्चन नंबर वन, चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? आप लोग चींटी देखते होंगे तो उसमें पीछे में उसका अम्ल पाया जाता है, उसी के काटने से निकलता है। तो क्या होता है? फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है चींटी के डंक में, फॉर्मिक अम्ल, या इसी को हम लोग आईयूपीएसी ने मिथेनोइक अम्ल होता है। तो आंसर हो गया फॉर्मिक अम्ल या मिथेनोइक अम्ल। क्वेश्चन नंबर टू, पौधों में जल परिवहन किस ऊतक द्वारा होता है? मतलब पौधों का जो जड़ होता है, जड़ के द्वारा जल लिया जाता है और वो पूरे पौधा में फैल जाता है। तो ये प्रक्रिया किस ऊतक द्वारा होता है? तो ये इसका आंसर होगा जाइलम द्वारा। तो पौधों में जल का परिवहन जाइलम द्वारा होता है, जबकि यही खाद्य पदार्थ रहता तो फ्लोएम कहलाता। तो सेकंड नंबर क्वेश्चन टू तो हम लोग क्या देखें, पौधों में जल परिवहन किस ऊतक द्वारा होता है? जाइलम द्वारा। क्वेश्चन नंबर तीन, वृक्क की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई किसे कहते हैं? तो इसका आंसर होता है नेफ्रॉन। मतलब रचनात्मक और क्रियात्मक मतलब किसके द्वारा क्रिया करता है या किससे मिलकर बना होता है, तो छोटे छोटे नेफ्रॉन से मिलकर बने होते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, कोशिका में पावर हाउस किसे कहते हैं? Mitochondria. Question number five, oxygen की अनुपस्थिति में श्वसन क्रिया को क्या कहते हैं? तो श्वसन क्रिया हम लोग दो प्रकार के जान, जानते हैं, एक ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, एक ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है। तो जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में श्वसन की क्रिया होगा तो उसको अवायवीय श्वसन कहते हैं, और ऑक्सीजन की उपस्थिति में होगा तो उसको वायवीय श्वसन। तो वायवीय श्वसन या अवायवीय श्वसन। तो यहाँ पर क्वेश्चन हमारा है, अनुपस्थिति में श्वसन क्रिया को क्या कहते हैं? तो अवायवीय श्वसन।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, गंगा सफाई योजना कब प्रारंभ हुई थी? मतलब प्रारंभ कब करवाया गया था, कब से शुरुआत हुआ गंगा सफाई योजना का? तो उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर सेवन, आयोडीन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? आयोडीन नमक में पाया जाता है, तो इसका होता है घेघा रोग। मतलब आयोडीन कम यदि आपकी शरीर में आयोडीन की कमी होगा तो घेघा रोग, मतलब घेघ जो है फूल जाता है, तो उस बीमारी को हम लोग घेघा रोग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, वन संपदा का एक उदाहरण लकड़ी, मतलब वन में पाया जाता है, लकड़ी होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। हम लोग जानते हैं पोषण की क्रिया स्वपोषी भी होता है और परपोषी भी होता है। परपोषी जो दूसरे जीव से भोजन ग्रहण करता है, परपोषी मतलब जो अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करता है। तो यहाँ पर स्वपोषी के बारे में, तो स्वपोषी के लिए आवश्यक क्या होता है? तो क्लोरोफिल, जो कि हरित लवक मतलब हरे पेड़ पौधों में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर टेन, इंसुलिन की कमी से होता है। तो इंसुलिन की कमी से मधुमेह रोग होता है, जिसे हम लोग डायबिटीज की बीमारी या चीनी रोग भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, खुला परिसंचरण तंत्र किसमें पाया जाता है? कॉकरोच। कॉकरोच में खुला परिसंचरण परिसंचरण तंत्र होता है। Question number twelve, Euro two का संबंध है तो वायु प्रदूषण से, मतलब वायु प्रदूषण से को हटाने के लिए यूरो टू का निर्माण किया गया था। क्वेश्चन नंबर तेरह, क्लो क्लोरोफिल वर्णक का रंग कैसा होता है? तो क्लोरोफिल का रंग होता है हरा, आंसर हो जाएगा हरा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मछली का श्वसन अंग क्या है? मतलब मछली कहाँ से सांस लेता है? तो उसका अंग है गिल्स। गिल्स के द्वारा मछली श्वसन की क्रिया करती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मनुष्य में वृक्क कौन सा कार्य करता है? तो उत्सर्जन का कार्य करता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? मनुष्य में वृक्क कौन सा कार्य करता है? तो उत्सर्जन।